Hello and welcome to Dkguru tutorial. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुजरात State Eligibility Test के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग गुजरात SET के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। गुजरात SET का ऑफिशियल नोटिफिकेशन कल ही रिलीज कर दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो एग्जाम होने वाला है ये 26 दिसंबर 2021 को होने वाला है। ये एग्जाम इस बार महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी बड़ौदा की ओर से कंडक्ट कराया जाएगा। आप सभी को पता है SET exam कंडक्ट कराने के लिए स्टेट की ओर से कोई एक यूनिवर्सिटी को अपॉइंट किया जाता है या चुना जाता है। इस बार जो गुजरात SET का एग्जाम कंडक्ट कराने वाले हैं वो यूनिवर्सिटी है महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी बड़ौदा। दोस्तों अगर जिसकी और अधिक डिटेल के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं 21 जून से लेकर 21 जुलाई के बीच। यहाँ पे एग्जाम 26 दिसंबर को होने वाला है। यहाँ पे साफ कर दिया है कि फॉर्म भरने के बाद आपको कोई भी प्रिंट आउट का हार्ड कॉपी सेंड नहीं करना है। एक बार जब आप पास हो जाएंगे उसके बाद ये सारे डॉक्यूमेंट जा करके आपको सबमिट करना होगा गुजरात SET का ऑफिस में। इसके अलावा अगर जिसकी कुछ और डिटेल्स के बारे में बात करें तो आपको आना होगा यहाँ पे नीचे। यहाँ पे देखने को मिलेगा सब्जेक्ट्स। यहाँ पे आप देख पाएंगे लगभग लगभग सभी सब्जेक्ट्स का एग्जाम होने वाला है। यहाँ पे सबसे अच्छा चीज जो बताया गया है वो है मीडियम ऑफ पेपर। आप यहाँ से ये भी देख सकते हैं कि किस मीडियम में पेपर होने वाला है। जैसे आप स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि टोटल 25 सब्जेक्ट से एग्जाम इस बार कंडक्ट होने वाला है। यहाँ पे अगर बात करें एग्जामिनेशन सेंटर्स का तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वो 11 जगह है जहाँ पे एग्जाम कंडक्ट होने वाला है। अगर आप फॉर्म भरते हैं तो इन्हीं में से किसी एक जगह पे जा करके आपको एग्जाम देना होगा। अगर बात करें फी क्या है तो यहाँ पे देख सकते हैं नाइन हंड्रेड रुपीज जनरल और ईडब्ल्यूएस के साथ साथ ओबीसी कैटेगरी के लिए है, साथ ही साथ एससी एसटी ट्रांसजेंडर के लिए सेवन हंड्रेड रुपीस है। वहीं पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए वन हंड्रेड रुपीस यहाँ पे फी रखा गया है। अगर जिसकी बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है तो अगर आप अपना मास्टर डिग्री कंप्लीट कर चुके हैं 55% मार्क्स के साथ तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। साथ ही साथ वैसे स्टूडेंट भी इस फॉर्म को भर सकते हैं जो कि अभी अपना मास्टर डिग्री कर रहे हैं और अपना फाइनल सेमेस्टर या फाइनल ईयर में हैं। इसके अलावा अगर जिसकी और अधिक डिटेल के बारे में बात करें तो यहाँ पे कोई भी एज लिमिट नहीं है। साथ ही साथ स्कीम ऑफ टेस्ट का बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि UGC NET की तरह ही यहाँ का भी एग्जाम पैटर्न होने वाला है। यहाँ पे कुल दो पेपर का एग्जाम होगा, सभी के सभी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप पूछे जाएंगे।
पहला पेपर 100 मार्क्स का होगा, 50 क्वेश्चन होंगे। दूसरा जो पेपर होगा आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा, जहां पे 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, 200 मार्क्स का होगा और दोनों पेपर के लिए आपको 3 घंटा का समय दिया जाएगा। यहाँ पे और अधिक डिटेल में आप देख सकते हैं पेपर 1 और पेपर 2 के बारे में। इसके अलावा अगर जिसकी बात करें कि सिलेबस कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो सिलेबस के लिए आपको गुजरात SET का ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा, जहाँ पे मैं आपको लेकर चलने वाला हूँ। इसके अलावा और अधिक डिटेल के लिए आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर जरूर पढ़ें। अब हम आ चुके हैं गुजरात SET का ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे आने के लिए आपको अपने गूगल में टाइप करना है G U G R A T S E T, यानी कि गुजरात SET डॉट इन। जैसे ही आप इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं, यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस किया। अगर आप सिलेबस डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं। सब्जेक्ट देखना चाहते हैं तो इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे वो सारे के सारे सब्जेक्ट देख पाएंगे जिस सब्जेक्ट से बेसिकली यहाँ पे नोटिफिकेशन निकाला गया है। इसके अलावा एग्जामिनेशन स्कीम को आप यहाँ से देख सकते हैं, कैसे अप्लाई करना है आप यहाँ से देख सकते हैं, कितना फीस लगने वाला है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। और अधिक डिटेल के लिए आप आइए इस ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहाँ पे आकर के डिटेल को प्राप्त कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे थे dkguru tutorial. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया।